Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिव मिश्रा और यहां पर है आपके सामने वियोजन या अपघटन अभिक्रिया। जी हां, इसी को हम लोग वियोजन या अपघटन अभिक्रिया के नाम से भी मेरे प्यारे बच्चों जानते हैं। ठीक है, क्योंकि मैं देखिए ऐसा आपको वीडियोस बना रहा हूं ताकि आपको हर एक पॉइंट हर एक चीज़ों के साथ कवर किया जा सके, पॉइंट टू पॉइंट कवर कराएंगे। एक मैं वीडियो और बनाऊंगा कि अभिक्रियाओं को संतुलित कैसे करते हैं, यानी कि अभिक्रियाओं को संतुलित हम लोग कैसे किया जाता है, उस पर भी काम चल रहा है। जल्द ही एक प्यारा सा वीडियो आपके सामने रखा जाएगा। तो बोर्ड एग्जाम के ओरिएंटेड ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, 95% प्लस गारंटी लेंगे हम आपको। ठीक है, ये सब प्रश्न आने की और दिलाने की भी 95% प्लस गारंटी के साथ। SKM study को अभी तक subscribe नहीं किया तो subscribe करके यहाँ पे जो बेल आइकन है उसको ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करना है ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। ये वियोजन या अपघटन अभिक्रिया किसे कहते हैं? तो वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें यौगिक बाह्य कारकों के प्रभाव द्वारा अपने अवयवी तत्वों में अपघटित हो जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? वियोजन अभिक्रिया कहते हैं। यानी कि जैसे कि क्या होता है, इस, इसमें जब क्रियाएं होती हैं वो बाह्य बाहरी कारक, अब चाहे वो वायु हो सकता है या कोई अन्य आ, आप कह सकते हैं वेपर्स हो, हो सकता है, किसी के द्वारा वो क्या हो जाता है, टूट जाता है, अपघटित हो जाता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, वियोजन या अपघटन अभिक्रिया कहते हैं। फिर आती है कि वियोजन अभिक्रिया के प्रकार। तो वियोजन अभिक्रिया जो होती है वो हमारी मुख्यतः तीन प्रकार से होती है। एक उष्मीय अपघटन होती है, दूसरी प्रकाश अपघटन होती, तीसरी क्या होती है मेरे प्यारे बच्चों, विद्युत अपघटन होती है। तो चलिए हम लोग जानते हैं पहले वियोजन या अपघटन अभिक्रिया क्या है, तो इसकी परिभाषा क्या होगी। तो इसमें लिखेंगे वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें यौगिक जिसमें यौगिक बाह्य कारकों के प्रभाव द्वारा अपने अवयवी तत्वों में अपघटित हो जाते हैं उसे वियोजन या अपघटन अभिक्रिया कहते हैं। ठीक है ना, लिखेंगे वह रासायनिक वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें यौगिक जिसमें यौगिक यौगिक बाह्य कारकों के प्रभाव से कारकों के प्रभाव से अपने अवयवी तत्वों में तत्वों में अपघटित हो जाते हैं, अपघटित हो जाते हैं, हो जाते हैं, उसे वियोजन यानी कि अपघटन, वियोजन या अपघटन अभिक्रिया अभिक्रिया कहते हैं। उसे वियोजन या अपघटन अभिक्रिया कहते हैं। तो वियोजन या अपघटन अभिक्रिया क्या होती है मेरे प्यारे बच्चों, याद रखिएगा, वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें यौगिक बाह्य कारकों के प्रभाव से, यानी कि जो बाहरी होते हैं उसके कारकों के प्रभाव से अपने अवयवी तत्वों में, तत्वों से ही क्या बनते हैं, यौगिक, फिर यौगिक किसमें टूटेगा, तत्वों में अपघटित हो जाते हैं, उसे वियोजन अभिक्रिया कहा जाता है। ठीक है ना। ये अभिक्रियाएं उष्मा, प्रकाश अथवा विद्युत विद्युत द्वारा संपन्न होती हैं। पॉइंट में लिखेंगे, यह अभिक्रियाएं, यह अभिक्रियाएं, अभिक्रियाएं प्रकाश, उष्मा, उष्मा एवं विद्युत द्वारा संपन्न होती हैं। क्या होती है मेरे प्यारे बच्चों? संपन्न होती हैं। किसके द्वारा संपन्न होती हैं? वो चाहे हमारा प्रकाश हो सकता है या उष्मा हो सकती है या विद्युत धारा, विद्युत, विद्युत धारा या विद्युत के द्वारा संपन्न होती है। ठीक है ना, एक बात याद रखना। अब आती है प्रकार, यानी कि वियोजन अभिक्रिया या अपघटन अभिक्रिया के प्रकार। हेडिंग क्या डालेंगे? हेडिंग डालेंगे वियोजन या अपघटन अभिक्रिया के प्रकार। वियोजन या अपघटन अभिक्रिया के प्रकार। तो वियोजन या अपघटन अभिक्रिया के प्रकार मेरे प्यारे बच्चों, यह मुख्यतः कितने प्रकार की होती हैं? तो याद रखिएगा मेरे प्यारे बच्चों, यह कितने मुख्यतः प्रकार की होती हैं? तो यह मुख्यतः तीन प्रकार की होती है। कौन कौन से? पहली होती है उष्मीय अपघटन। पहला क्या होता है? उष्मीय अपघटन। दूसरा क्या होता है? प्रकाश अपघटन, प्रकाश अपघटन। तीसरा क्या होता है? विद्युत अपघटन, विद्युत अपघटन। अब इसमें मेरे प्यारे बच्चों पहला हेडिंग डालेंगे, क्या हेडिंग डालना है हमें? ऊष्मीय अपघटन, ऊष्मीय अपघटन। ऊष्मीय अपघटन वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें यौगिक ऊष्मा के द्वारा दो या दो से अधिक पदार्थों में टूटता है, यानी कि अपने अवयव तत्व, अवयवी तत्वों में टूटता है, उसे हम लोग ऊष्मीय अपघटन अभिक्रिया कहते हैं। बस ये लिख देना और कुछ नहीं करना है। क्या लिखेंगे? वह रासायनिक, वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें यौगिक, यौगिक ऊष्मा के द्वारा, ऊष्मा के द्वारा अपने अवयवी तत्वों में टूटता है, तत्वों में टूटता है, उसे ऊष्मीय अपघटन कहते हैं, ऊष्मीय अपघटन कहते हैं। उसे क्या कहा जाता है मेरे प्यारे बच्चों? ऊष्मीय अपघटन। जैसे कि अगर हम लोग कैल्शियम कार्बोनेट देखें, क्या C A C O three, calcium carbonate देखें, जब इसका ऊष्मीय अपघटन होता है, ऊष्मा के द्वारा क्या होता है, टूटता है, तो यह कैल्शियम ऑक्साइड सी ए ओ जो कि सॉलिड होता है प्लस हमारा C O two carbon dioxide जो कि गैस में होता है, क्या हो जाता है, टूट जाता है। किसके द्वारा? ऊष्मा के द्वारा टूटता है, ठीक है ना। वहीं पे जब मेरे प्यारे बच्चों पहला तो एग्जाम्पल हो गया कैल्शियम कार्बोनेट का, जब ऊष्मीय अपघटन होता है तो कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में क्या होता है, टूट जाता है। दूसरा है इसी का एग्जाम्पल देखें तो ferrous sulphate, ferrous sulphate two F I S O four, ferrous sulphate का जब ऊष्मीय अपघटन होता है, क्या होता है इसका, जब मेरे प्यारे बच्चों ऊष्मीय अपघटन होता है तो यह ferric oxide F I two O three, ferric oxide plus sulphur dioxide, ferric oxide plus sulphur dioxide plus sulphur trioxide plus sulphur trioxide में क्या होता है, टूट जाता है। किसमें टूटेगा? जब फेरस सल्फेट का उसमें अपघटन किया जाता है तो फेरिक ऑक्साइड, सल्फेट ऑक्साइड और सल्फेट ट्राई ऑक्साइड, क्योंकि ये डाई, ये ट्राई, ये दो है, ये तीन है, ट्राई ऑक्साइड क्या होता है? टूट जाता है। उसे हम लोग क्या कहते हैं? उष्मीय अपघटन मेरे प्यारे बच्चों कहा जाता है। फिर आता है प्रकाश अपघटन। फिर क्या आता है? प्रकाश अपघटन। प्रकाश अपघटन जब वियोजन अभिक्रिया सूर्य के द्वारा होती है तब इसको हम लोग प्रकाश अपघटन कहते हैं, ठीक ना। जब वियोजन अभिक्रिया अभिक्रिया सूर्य के सूर्य के प्रकाश से होती है, प्रकाश से होती है तो इसे प्रकाश अपघटन प्रकाश अपघटन कहते हैं। जब वियोजन अभिक्रिया किसके द्वारा हो? सूर्य के प्रकाश से होती है, तो मेरे प्यारे बच्चों इसे प्रकाश अपघटन कहा जाता है। उदाहरण के लिए जैसे अगर देखें हम लोग two A G C L, two A G C L ना, टू ए जी सी एल का जब हमारा सूर्य का प्रकाश पड़ती है, किसका प्रकाश पड़ती है? सूर्य का प्रकाश, सूर्य का प्रकाश पड़ती है तो यह two A G, two A G plus C L two में क्या होती है? टूट जाती है। जब सिल्वर क्लोराइड का, जब सिल्वर क्लोराइड पर सूर्य का प्रकाश पड़ती है तो सिल्वर प्लस क्लोराइड में क्या होता है हमारा? अलग अलग हो जाता है, उसे हम लोग प्रकाश अपघटन कहते हैं। अगला मेरे प्यारे बच्चों तीसरा जो टॉपिक आता है वो आता है आपका विद्युत अपघटन। क्या आती है? तीसरा आती है विद्युत अपघटन। ये विद्युत अपघटन मेरे प्यारे बच्चों क्या होती है? तो जब वियोजन अभिक्रिया सूर्य के प्रकाश से तो हो गई, लेकिन जब अभिक्रिया विद्युत के द्वारा, विद्युत के द्वारा होती है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? विद्युत अपघटन कहते हैं। या जब यौगिक के जलीय विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो दो या दो से अधिक सरल पदार्थों में अपघटित हो जाता है, उसे हम लोग विद्युत अपघटन कहते हैं, ठीक है ना। जब यौगिक के जलीय विलयन में, जलीय विलयन में विद्युत धारा धारा प्रवाहित की जाती है तो की जाती है तो वह दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक अधिक अपने अवयवी तत्व में, अवयवी तत्व में टूट जाता है, टूट जाता है, जिसे विद्युत अपघटन कहते हैं, जिसे विद्युत अपघटन कहते हैं। इसे मेरे प्यारे बच्चों क्या कहा जाता है? विद्युत अपघटन का नाम दिया गया है। जैसे कि जब हम एच टू ओ में, एच टू ओ के जलीय विलयन में विद्युत धारा को प्रवाहित करते हैं, जब हम एच टू ओ में यानी जल में विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में क्या होता है? टूट जाता है। टू एच टू प्लस हमारा क्या हो जाएगा? ओ टू में क्या होता है? टूट जाता है, ठीक है ना। हाइड्रोजन किस पे टूटेगा? तो ये हमारा कैथोड पे चला जाता है और ऑक्सीजन किस पे चला जाता है? एनोड पे चला जाता है। वहीं पे अगर देखें, जब पोटेशियम क्लोराइड का अगर देखें टू के सी एल, जब पोटेशियम क्लोराइड का विद्युत अपघटन कराते हैं तो पोटेशियम प्लस क्लोरीन में क्या होता है? टूट जाता है। पोटेशियम किस पे टूटेगा? ये कैथोड पर टूटेगा और हमारा क्लोराइड किस पे टूटेगा? एनोड पर टूटेगा। तो ये हमारे रही मेरे प्यारे बच्चों वियोजन अभिक्रिया और वियोजन अभिक्रिया के प्रकार। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारी अभिक्रिया मेरे प्यारे बच्चों, और ये सब अभिक्रिया आपके बोर्ड एग्जाम में आ जाती हैं तो उसे आप अच्छी तरीके से लिख सकते हैं। और ऐसी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।